मिनाक्षी ने 12 लाग रुपे का निवेश करके एक व्यापार शुरू किया पांच माह बाद 9 लाग रुपे की पूंजी के साथ अब है इस व्यापार में साजीदार बन गया है वर्स के अंत में 4,4,600 रुपे लाब के प्राप्त होते हैं तो प्रतेक का लाब कितना है प्रतेक का लाब कितना है प्रतेक का लाब बताना है तो देखे मिनाक्षी ने पैसे कितने निवेश किये हैं यहाँ पर मिनाक्षी मिनाक्षी ने 12 लाग रुपे निवेश किया है और पांच माह बाद कौन आ गया है इसमें व्यापार में अब है अब है 9 लाग रुपे ठीक है वर्स के अंत में ध्यांदे यहाँ पर वर्स के अंत में मतलब होता है एक साल वर्स के अंत में मींस एक साल एक साल के बाद लाव यह होता है यहां पर तो यह पूझी शुरू से लेके आखरी तक जमा रही है तो यह 12 माह तक रही है ठीक है 12 माह तक रही है 5 माह बाद यह निवेश किया है तो पांच बारा में से अगर 5 माह खर्च हो जाएगा तो कितना समय बच़ेगा साथ मा, clear है तो यहाँ पर इसका रेशियो निकाल लीजिए पांच पांच जीरो आप काट लीजिए यहाँ पर तीन से काट लीजिए, तीन तरक को नो तीन चुको बारा और तीन से कट जाएगा, तीन चुको बारा चार चुको सोला अनुपाथ साथ बचे गाँ, ठीक है तो इस लाव को सोला नुपाथ साथ के अनुपाथ में वर्टा जाता है टोटल लाव हो गया सोला नुपाथ साथ, तो कुल मिलाके हो जाएगा कुल मिलाकर 23 रेशियो बराबर हो जाएगा 44,000 चार लाग एक तालेस जार छे सो तो एक रेशियो बराबर बटे तेईस हो जाएगा स्वाल कर लेते हैं तेईस एक कम तेईस और यहां पर दो बचेगा एक तेईस नौ बार जाएगा चार बचेगा तेईस दुना छे आलेस डबल जीरो यह कैंसल हो गया 19200 एक रेशियो बराबर प्रतेक में से लाब कितना है प्रतेक का लाब तो पहले वाले का लाब बताना है मानलो अमित का बताना होता देखिए अगर आपको मिनाक्षी का बताना है तो 16 से गुड़ा कर दीजी अगर अमित का बताना है तो 7 से गुड़ा कर दीजी चलिए हम अमित का निकाल लेते हैं तो यहाँ पे गुड़ा कर देते हैं 7 से 190 00 724 767 664 776 13 तो यह हो गया 134,400 अमित का अगर आपको मिनाक्षी का निकालना है तो किस से गुड़ा कर देना है 16 से ठीक है तो आपको समझ में आया हो आई थिंक यह कुश्चिन पूछा है अनिल जी ने तो ऐसे और कुश्चिन आपको पूछ सकते हैं आपको तुरंत सॉलिशन में लेगा थेंक यू